अधे दोस्तों आप सबस्कास आप सबके अपने चैनल जाने अरहान इंटेंट्रेंड में मैं हू राशिष शेक तो आज हम लोग बात करें को लसी और चिकन मसाला के बारे में तो यह कोई रैसीपी नहीं नहीं है कोई रेस्टोराइट की डीशे बलकि आज हम लोग बात करें वेब सीरीज के बारे में जिसका नाम है खोल लसी और चिकन मजाला इस वेब सीरीज में हमें नजर आते हैं दीवेंगा टिपाटी राजिक खंडेल वार मानी नी मिश्रा और गैस टोर में प्रियाइशु चेटर जी और बर्का बिश्ट इसे डायरेक्ट की है प्रदीप सरका तो एक दिन मानी मिश्रा दिवेंगा टिपाटी नी नित्या ते खेथी हमारा रेस्टरॉर्न कुछ चल नहीं रहा तो आधि7 यार इसके बेज देना चीना है अधिक सेल कर सकते हैं अगरिस सूस्ता है कि हमारे रेस्टर्न में कुछ फॉर्ध इन्वेश्टर मिल चुके और साथ साथ एक international chef जो हमारे साथ मिलकर काम करना चाहता है तो नित्या बहुत कुछ हो जाती है बहुत अच्छी बात है तो लेकिन उसे पता है नहीं रहता है कि जिस international chef की बात कह रही है वह chef कोई और नहीं बल्कि राजेख खंडेल वाल एने विक्रम ही है विक्रम के साथ नित्य विक्रम को देखके रेस्टोरण में लेकिन सोच नहीं थे क्या पुछ घ्यार्ट यहां पर अजह कर आ घा है कि शको कई क्छी हिए उसके बाद हम ये बताएं रहें हुवी चीजे जैसे कि पास्तमें जूरी थी जिस तर वो मिले थे बह्तलमें किस तर वहmouth तसलिए इसी इस प्रफ साइंस में साथ में पढ़ाई करते हैं पी प्यार होने के बाद कैसे रिलेस्ट्रिप उनका आगे बढ़ा आगे बढ़ने के बाद ऐसी क्या उन दोनों में से गलती हो जिसके वैसे रिष्टा यहां तक पौछ गया ने को दोनों अलग हो गए पर काफी सार बाद जब दोनों एक साथ मिले तो वह सब उनकी बीच में जो कैमेश्ट्री है वह इसमें बहुत अच्छी तरीके से दीवेंगा डिपार्टी और राजीव खंडलवन ने स्क्रीन पर उता रहा है मैं इतना बोलूँ हो कि इन दोनों की जो कैमेश्ट्री यह बहुत ज्यादा फ्रेश है बहुत जादा अच्छी लगती है और दोनों ही एक्टर्स ने अपने जो परफॉर्मेंस ने बहुत ही लाजवाप दिया मैं इतना परस्नलिस दीवेंगा डिपार्टी का फैन नहीं जितना राजीव खंडलवाल का फैन हुए मुझे आमीर पिच्चर में वह एक फिल्म म कहानी अच्छी है बिलीवेबल लगती है जो प्यार करते हैं जो प्यार करने वाले कपल्स के भी जगड़ा होगा या वो लोग अलग हों कुछी वज़ा से तो यह उनको याद दिलाएगी अपनी एक वज़ा और यह एक वेब्स जादा लेंदी नहीं हर एक एपिसोड लग को के फैन है दीवेंगा टीपार्टी और राजेव फंडरवाल के फैन है तो वह तो हंडेद पसंद देखिंगे उन लोगो यह बहुत जादा पसंद है मेरे इसाफ से तो मैं इसको दूंगा पांच में से साड़े तीन इसार क्यूंके मुझे पसनली यह वाचेबल लगी के अच्छी भूट बहुत एंच्छी और बहुत है और इसमें लोग यह यह कुछ अलग हट लगी कोशिशी की कि जोकी बहुत इस सायना है बहुत ही अच्छी बाता है और राजे फंडल वाल तो अपने कैरेक्टर में पूझ जाते हैं हमीसी वादो ह है बहूट अच्छी दाल चुके है तो दोनों का परफ़मेंस अच्छा है वैब से ठीटा के मैं यह नहीं बोलता कि बहुत अच्छी है ठीटा के लेकिन उनके फैंस के लिए बहुत ज्याद अच्छी है और शाहिद का सीजन टू भी ज़रूर आएगा तो यहार इस से आधा आपको बता नहीं सकत बाल